Hello dear learners, very happy new year. सबको नया साल मुबारक हो। और नए साल पर हम लेकर आए हैं आपके लिए English का फाउंडेशन बैच, वो भी एक ऑफलाइन बैच Mukherjee Nagar दिल्ली में। तो ये जो ऑफलाइन बैच है हमारा, इससे रिलेटेड हम कुछ जानकारी आज आपके साथ शेयर करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले ये जो बैच हम लेकर आए हैं ये किसके लिए है? ये बैच है ऐसे कैंडिडेट्स के लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें ऑब्जेक्टिव जनरल English है सिलेबस में, उसके लिए ये बैच है। इस बैच में हम जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए English का सिलेबस होता है, ऑब्जेक्टिव जनरल English, उसको कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे। आप एसएससी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, CGL, CPO। अभी एक बात मैं आपको यहाँ पे ध्यान दिला देता हूँ कि टीयर 1 प्लस टीयर 2 दोनों ही लेवल की, तो ये जो हमारा बैच है इसका सिलेबस कॉम्प्रिहेंसिव है। अगर आप CGL या CPO की तैयारी कर रहे हैं तो टीयर 1 और टीयर 2 दोनों लेवल का इसी में कवर हो जाएगा। कॉम्प्रिहेंसिव बैच है। आप NDA, CDS की तैयारी कर रहे हैं या बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या किसी अदर कॉम्पिटिटिव या एंट्रेंस, एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसके सिलेबस में ऑब्जेक्टिव जनरल English है, तो ये बैच आपके लिए। इस बैच का syllabus basic to advance level का होगा। तो जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या एंट्रेंस एग्जाम है जिसकी आप तैयारी कर रहे हो उसका सिलेबस इसमें पूरा कवर हो जाएगा। टेस्ट एंड डिस्कशंस सैटरडेज को होंगे। सैटरडे को एक टेस्ट होगा, वीकली टेस्ट, और उस टेस्ट का डिस्कशन भी होगा। ऐसा शेड्यूल में है। डाउट डिस्कशन ऑफलाइन बैचेस का बड़ा अच्छा फायदा यही होता है कि आप अपनी क्लास के बाद में पूछ सकते हो। जैसे क्लास हुई तो क्लास में जो पढ़ाया गया उससे रिलेटेड कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, या पहले जो पढ़ाया गया उससे रिलेटेड कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, तो आप अपनी क्लास के बाद में आफ्टर एवरी क्लास, तो डाउट्स के लिए क्लास के बाद में आपको टाइम दिया जाएगा, तो अपने डाउट क्लास के बाद में डिस्कस करके तब जाइए क्लास से। RC practice, RC reading comprehension, जैसे हमारे PQRS हैं, क्लोज टेस्ट हैं, अनसीन पैसेजेस हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का जो हमारा सेक्शन होता है जिसमें ये तीन चीजें होती हैं, एक तो PQRS आपका, दूसरा क्लोज टेस्ट्स और तीसरा अनसीन पैसेजेस। इनके लिए आपको रेगुलर प्रैक्टिस शीट्स और उन प्रैक्टिस शीट्स का डिस्कशन ऐसा होगा, ये भी आपको मिलेगा। ये इस तरीके से हमारा सिलेबस रहेगा, ये प्लान है बैच का।
जो बैच है, बैच की टाइमिंग है, बैच की टाइमिंग है दोपहर साढ़े बारह बजे से दो बजे तक, twelve thirty P M to two P M. Monday to Friday regular classes होंगी। जैसा कि आपको बता दिया है कि सैटरडे को टेस्ट होगा और उस टेस्ट का डिस्कशन होगा। रेगुलर सिलेबस की जो क्लासेस होंगी वो हमारी मंडे टू फ्राइडे ही हुआ करेंगी। और आपकी क्लासेस MUKHERJEE NAGAR में स्टार्ट हो रही हैं फिफ्टींथ ऑफ जनवरी से, पंद्रह जनवरी से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, बैच स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्टिंग की दो या तीन क्लासेस डेमो की क्लासेस होती है। बैच से रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इन कॉन्टैक्ट नंबर्स पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये number you must be well informed of it, ये नंबर तो आपको जानकारी में पहले से ही होगा। ये नंबर भी है जिस पर आप बैच से रिलेटेड इंक्वायरी कर सकते हैं। कोई भी जानकारी किसी भी तरीके की चाहिए, लोकेशन चाहिए, कैसे पहुंचना है, बाकी चीज़ें जो रह जाती हैं वो आप नंबर्स पर कांटेक्ट कर कर व्हाट्सएप या कॉल के थ्रू कर सकते हैं। एड्रेस क्लासरूम का ये है। बाकी जो बैच का सिलेबस है, जैसे हमने आपको बताया कि कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस हम कवर करेंगे, छोटे से छोटा टॉपिक, बड़े से बड़ा टॉपिक सब कवर होगा सिलेबस में। तो जो हमारा ग्रामर होता है तो ग्रामर में ये आपके टॉपिक्स हैं, आप इनको डिटेल में पढ़ सकते हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं। ये ग्रामर का सिलेबस है, ये टॉपिक्स और चैप्टर्स आपको ग्रामर सेक्शन में कवर किए जाएंगे। बाकी जो वोकैब एंड आरसी का मतलब सिलेबस होता है, एंटोनिम सिनोनिम्स हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस हैं, इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, स्पेलिंग्स हैं, फ्रेजल वर्ब्स हैं, कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं, पैरोनिम्स हैं, होमोनिम्स हैं, इस तरीके के जो वर्ड्स होते हैं वो आपको वोकैब सेक्शन में करवाए जाएंगे। रेगुलर प्रैक्टिस भी उनकी होगी। और जो आपका आरसी सेक्शन है, वर्ड अरेंजमेंट है, सेंटेंस अरेंजमेंट है, क्लोज टेस्ट हैं, ये सब इनकी रेगुलर प्रैक्टिस करवाई जाएगी। रेगुलर प्रैक्टिस शीट्स मिलेंगी और फिर उनका डिस्कशन भी होगा, क्योंकि आरसी को हफ्ते दो हफ्ते में या एक महीने में दो महीने में कवर नहीं किया जा सकता, तैयार नहीं किया जा सकता। उसके लिए हमें लगातार एफर्ट करते रहने की जरूरत पड़ती है, लगातार कोशिशें करते रहनी पड़ती है, तब जाके रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन हमारा इंप्रूव होता है। तो उसके लिए आपको रेगुलर हफ्ते में दो तीन इस तरीके की प्रैक्टिस शीट्स मिलती रहेंगी, जिनमें क्लोज टेस्ट, अनसीन पैसेज और आपके पी क्यू आर एस होंगे। आप उनको अटेम्प्ट करोगे, फिर उनका डिस्कशन होगा, कोई डाउट कंफ्यूजन होगा तो आपने क्लियर कर लोगे। तो इस तरीके से बैच आपका चलेगा और ये आपकी तैयारी करवाई जाएगी। तो अब आप ऑफलाइन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको ऐसा एक ऑप्शन है, देरी करने का कोई वजह नहीं है। आइए मिलते हैं MUKHERJEE NAGAR में और पढ़ते हैं इंग्लिश शानदार तरीके से। Thank you, bye bye.